कर दो कर दो कर दो करेंगे वो मैं आपको चलते चलते बता दूंगा कि क्या सीन है तो अभी अपन हम रेडी है पूरा अपना सेट अप देखिए यह रखा हुआ है और अभी निकलेंगे और सीधा आपको बाइक के ओपर मिलते हैं कि भाये और बहनों अपनी सीट की बेल्ट बांद लो क्योंकि आज का सफर हमारा रहने बाला है थोड़ा सा लंबा ज्यादा भी नहीं बड़ थोड़ा तो लंबा है कितना 26 किलोमेटर 26 किलोमेटर मतलब 40-50 मिनट और अभी गाड़ी फिसलते फिसलते हमारी बच गई सो इट्स ओके पर हमें आराम से जाना है जल्द बाजी नहीं करनी है हम जा रहे हैं अपनी baike की servicing के लिए ये हमारी bike की third servicing है जो कि काईदे से free है लेकिन बेकाईदे से free भी नहीं है क्योंकि पैसे हमें फिर भी भरने बढ़ते हैं तो आज देखते हैं हमारी गाड़ी हमारा कितना खर्चा कराती है वो आप लोगों को वीडियो के अंत में पता चल जाएगा तो कृपया साथ दीजिए और वीडियो के साथ बने रही है अबे फस गया गेर तो आप लोग मैंसे कितने लोग ऐसे हैं जिनका कभी-कभी सेकंड से थर्ड गेर फस जाता है वो बताए मेरे को क्योंकि मैंने अभी तक नोटिस किया है दो-तीन बाइक जो भी मैंने अच्छे-ची चलाई है सब में मैंने नोटिस किया है कि ऐसा होता है लास्ट टेम ठीक कराया था और ठीक क्या होता है वो पता नहीं अबे फिर डग गया और बताए है मेरी वीडियोज आप लोग को कैसी लग रही है सजेशन दीजिए कोई नई वीडियो के लिए क्योंकि अगभी वापस से अगर लोगडाउन लग जाएगा तुमें क्या वीडियोज लाऊंगा मेरे को भी नहीं पता बट खोशेश यही रहती है कि आप लोग को कुछ न कुछ अच्छा बताऊं जिससे आपको हेल्प में ले लाइफ में कुछ इंपोर्टेंट चाहिए फिर वह बाइक से रेलेटेड हो चाहिए लाइफ से रेलेटेड हो तुम लोग से कुछ लोग पूछ रहे थे कि मेरा हीरो 9 का सेट अप क्या है यह इसको मैं यूस कैसे करता हूं कि मैं कि यूज करता हूं तो मुझे लगाता जो मैंने जादां सिट अप मोटो भूज बनाए था ओपर दिख लिए वह म। कि मैं क्या यूज़ करता हूं इसलिए मैंने ज्यादा उसको इंपोर्टेंस नहीं थी कि अंदर क्या क्या गया नहीं बट अगर आप लोग को चाहिए उसके उपर वीडियो की हीरो नाइन का सेटप में कैसे यूज़ करता हूं मोटो वागिंग में तो बता दो एक बार फिर से कमेंट बॉक्स में डाल दो तो अगर मेरे को लगेगा कि दस पंदरा लोग हैं इनको जानना है तो अपन बना देंगे एक और वीडियो इसके उपर चलो सीधा अब तुमको सर्विस इंटर पर मिलता हूं आगे हम सर्विस सेंटर हमको वक्त लगा 40 मिनिट और यह आगई हमारी बाई गंदर सर्विस सर्विस होना है लगा दी गाड़ी तो तुपे सर्व है जो हमारी 310 की पूरी देख बाल करते हैं जब बाई किदा राती है था और काफी अच्छे से देख बाल करते हैं तो तुम लोग में को अगर किसी को कुछ देखता आएगा भी तो तो पे सर्व को कॉंटेक्ट करो इदा थोड़ा सा भीड है तो फिर मेरे को मास्क लगा के रखना पड़ेगा है एंड लोग का भी लूंच हुआ है तो मैं भी लूंच कर लेता हूं मेरे पास मैं अपना खाना लेका है ता अगर से बहुत बना कर कि क्योंकि पता है आप लोगों को वेट चल रहा है तो इश्यू है बाहर नहीं गा सकता तो आपको मेरे काला देखिए अभी तो अब हम इसको खाएंगे एंड देखते हैं कब तक वो पता है काम कब तक नहीं अभी तक तो सब पढ़िया ही है बहुत नहीं आओ ज्यादा चले ज्यादफ गज कर दो पहला एयर फिल्टर जो चेंज हुआ है और जैसा देख सकते हो आप एतना गंदा तो मुझे देख रहा है बड़ फर्स टाइम मैं देख रहा हूं तो के भी नहीं सकता हूं इतना ही गंदा होता है और भी होना चाहिए तो यह चेंज हुआ है 400 संथिंग रुपीज का 500 के असपास कई आता है यह फिल्टर तो मुझे लगा आप लोग को दिखा दूँ इसलिए बस मंग आया इसको मैंने अंदर से तो अभी अपन जा रहे हैं ट्राइल लेने विकाज गाड़ी का जब भी सर्विसिंग हो ट्राइल ज़रूरी है तो दिक्कत आ रही थी मेरे गेर शिफ्टिंग में कि गेर शिफ्ट अच्छे से नहीं हो रहा था सेकंड और थर्ड जिस वज़े से लगा है टाइम कितना क्या वो आपको बताता हूँ पहले थोड़ा मैं चेक कर लूँ चीजों को बताते हैं की खर्चा क्या हुआ है गाड़ी में आज तो जो टोटल खर्चा हुआ है वो हुआ है राउंड 3160 रुपएगा 3176 जिसमें जो प्राइज इंक्लूड हैं बड़े बड़े वो हैं एक ओईल चेंज का 1750 उसके अलावा ये दो चार्जे से 520-575 एक है चैनल्यूब और एक है फैन के लिए बस अभी हम निकलेंगे क्योंकि टाइम हो गया है काफी जादा मैं आया ता सुबह 10 वजे और अभी टाइम हो गया है साथ तो कुल मिला के कितने टाइम लगा 11 12 13 14 15 साथ गंटे और दो ओ माई गॉड़ है कि सो कि बाइक का काम हो गया है इधर खतम है अभी हम निकलेंगे तो एक टिप देना चाहूंगा जब भी आप लोग अपना बाइक का कुछ भी काम कर रहे हैं चोटे से ट्राइल जरूर ले ले जैसा कि मैंने अभी लिया ऐसा नहीं है कि मतलब ट्रस्ट शूज है या कु कि अबी जो जिस दिकट के लिए आप इतनी दिर बैठे रहे और वो दिक अभी के अभी रीसिंट देख जाए हो सका उने ना देखे हो सकते तो मैं देख जाए तो मतलब एक ट्राइल लिजिए मैं हमेशा आता हूँ हमेशा बोलता हूं कि ट्राइल जरूर लेजिए कभी लोग छोड़ देते हैं ठीक है चलो कुछ नहीं होगा तो वापस आजाएंगे वापस आने में बहुत लगता है भाईयो ऐसा नहीं है कि अभी तुम जाओगा अभी वापस आजाओगे नहीं चलो यह तो हो गई जो मेरे गेर बोक्स में दिक्कत आ रही थे और यह मैंने और भी बाइक्स में देखाया यहसा नहीं है कि मैंने इसी बाइक में देखाया कि सेकें थाड़ गेर में दिक्कत आता है मैंने जो पहले भी बाइक्स चलाई हुए उसमें भी मेरे को दिक्कत इशु हुआ था तो किस वज़े से हुआ यह तो नहीं बता हैं लोगों ने बठाँ ठीक करके दिया है पहले चीज दूसरा टाइम इतना क्यों लग गया बाइक ठीक हो गई थी साड़े तीन चार वज़े तक लोगों ने सर्विसिंग कर दिया था अब दिक्कत यह है कि यहां पर सिर्फ एक ही बंदा में जर्णैंग को मित्रीटे के भारेम अले किया देखता है यह को आज थी गजो मेरे साल गई में थे ड़े साथ अध devenir बंदे के पार मायका था कि सर्विसिंग के लो या जो भी काम है वो कर रहा था जिसमें से एक बाइक तो उसमें होल्ड पर रख ली और दो वापस दे दी है अब हम बात करेंगे सर्विस कोस्ट के तो इस इस माई थार्ड फ्री सर्विस जिसका मेरे को बिल बैठा है अराउंड 3200 तो भाई एक बात जालो कि जितना महगा बाइक लोगे सर्विसिंग उसकी उतनी ही जाद आएगी तो जब भी आप लोग बाइक लें तो ये ना सोचें बाइक 3 लग की है 2 लग की है हमेशा ये सोचें उसकी सर्विसिंग कोस्ट क्य है उसकी जो फ्री सर्विस हैं उनका कोस्ट क्या है और पेड सर्विस है उनका अभी इसका जो पेड सर्विस रहेगा सपोस्ट इस मेरे 3200 लगे तो जो लेबर चार्ज है 360 के लिए वो है आराउंड 1200 जी बारा सो रुपए लगते हैं इसकी लेबर चार्ज जो की काफी त्रे टेंग जीस है या कोई और तो उनका उनका सर्विसिंग तो भाईया उनका सर्विसिंग कोष तो बहुत ज्यादा है मैं अफ़ोड कर नहीं सकता तो वस यह है कि आप बाइक खरी दें तो यह जरूर जानने कि आपकी सर्विसिंग में कितने रुपए जाने वाले हैं तो ही आप सही बाइक चूज करें तो मेरे को थोड़ा इवज यही अभी ठीक है ये कोविड का सिचुशन था इस वज़े से थोड़ा सा दिक्कत आया विकास बाइक चली नहीं है और जो इसकी फ्री सर्विस थी इनका रहता है कि एक साल के अंदर आपको जो तीन फ्री सर्विस देते हैं वो आपको लेनी ही पढ़ेंगी तो मेरा बाइक मैंने मार्च में लिया था लास्ट इयर उसको बाद कोविड आ गया घर चला गया छे महीने बाइक चली नहीं तो 6 महीने अभी हुए हैं बाइक को चलते हुए लेकिन वो भी लोग मजबूर हैं क्योंकि अगर आप साई टाइम पर सर्विस नहीं कराएंगे तो फिर वो आपको गैरेंटी वारेंटी जो इंशरेंस रहता है जो क्लेम करेंगे आप उसमें आपको दिक्कत आईगी तो इस वैसे आप भी मजबूर हैं आपको भी कराना पड़ेगा टाइम पर तो अभी इसका जो नेक्स सर्विसिंग है वो है 6 महीने बाद तब तक मेरे को कोई दिक्कत नहीं क्योंकि मेरी गाड़ी का रविंग अभी उतना है नहीं तो आप 5-6 महीने बाद आएंगे गाड़ी वापस से मखन चल रही है कुछ भी को सर्विसिंग के बाद वो बाइक और ज्यादा स्मूथ चलती है ऐसा तो है रिफाइन हो जाता है इंजन तो अब आज भी उतनी नहीं होती है जो कि वैसे टाइम पर होती रहती है कि जो मैं अभी फील कर पा रहा हूं ये था मेरा आज का दिन आई होप कुछ पॉइंट समाज आई होंगे तो आज के लिए था इतना ही समाचा अगर आपको आज के समाचार अच्छे लगे हैं तो प्लीज लाइक शेयर कमेंट कर देना प्यार दे दो इस वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब लेना चैनल मिलते हैं आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो में तब तके लिए बाई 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 झाल झाल झाल